नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल हिमालय क्लासेज में। जैसा कि आप सभी लोगों की आशा थी कि Gram vikas adhikari की भर्ती कब आए और जल्दी ही आए ताकि जो Gram विकास अभ्यर्थी थे उनको ज्वाइनिंग मिले, तो आज आपका वो सपना पूरा हो गया है और Gram vikas adhikari की जो भर्ती हैं वो आ चुकी हैं। ये नोटिफिकेशन आज छः नौ इक्कीस का है। आज Gram vikas adhikari सीधी भर्ती 2021 का नोटिफिकेशन जारी किया गया है और यह नोटिफिकेशन अड़तीस सौ छियानवे पदों पर है, यानी Gram vikas adhikari की अड़तीस सौ छियानवे भर्ती निकाली गई हैं, जिसमें अनुसूचित क्षेत्र के बत्तीस सौ बाईस पद हैं और छः सौ चौहत्तर पद अनुसूचित क्षेत्र के हैं। यह पद Gram vikas adhikari के हैं, यानी Gram vikas adhikari की अड़तीस सौ छियानवे पदों पर विज्ञप्ति जारी की गई है। इसमें बत्तीस सौ बाईस जो पद हैं वो गैर अनुसूचित क्षेत्र के और छः सौ चौहत्तर पद अनुसूचित क्षेत्र के हैं। और देखो आगे बात करते हैं इसमें योग्यता और जिलों के आवंटन की। तो इसके जो आवेदन की प्रक्रिया है, देखो इसका जो आवेदन शुरू होगा वो एसएसओ के माध्यम से होगा, यानी आवेदन एसएसओ के द्वारा होगा और जिन विद्यार्थियों की एसएसओ बनी हुई होगी वो एसएसओ के द्वारा आवेदन कर सकते हैं और जिनके पास एसएसओ नहीं है वो आवेदन करने के लिए नई एसएसओ बना लें। आगे हम बात करते हैं इसमें योग्यता क्या है, क्वालिफिकेशन के बारे में अगर अपन बात करें तो देखिए क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करते हैं तो इसमें जो क्वालिफिकेशन दे रखी है, क्वालिफिकेशन की बात कर रहे हैं, देखो ये क्वालिफिकेशन पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता। तो सबसे पहले तो आपके पास स्नातक या सरकार द्वारा उसके समतुल्य घोषित अर्हता, यानी आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए। सबसे पहला जो पॉइंट यही है कि विद्यार्थी ग्रेजुएशन पास होना चाहिए, उसके पास स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। और इसके साथ साथ भारत सरकार के इलेक्ट्रॉनिक विभाग के नियंत्रणाधीन department of electronics accreditation government of India द्वारा आयोजित ओ लेवल का सर्टिफिकेट। अगर आपके पास ग्रेजुएशन नहीं है लेकिन ओ लेवल का सर्टिफिकेट है तो ओ लेवल का सर्टिफिकेट मान्य हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक डिपार्टमेंट का। दूसरी हम बात करें इसके साथ साथ व्यावसायिक प्रशिक्षण योजना राष्ट्रीय परिषद नेशनल काउंसिल या राज्य परिषद स्टेट काउंसिल के अधीन आयोजित सी ओ पी ए यानी D P C S course का प्रमाण पत्र। यदि आपके पास सी ओ पी ए या D P C S course का प्रमाण पत्र है तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। आगे हम बात करें भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से कंप्यूटर साइंस, यानी आपके पास अगर कंप्यूटर का कोई डिप्लोमा है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और देवनागरी लिपि में लास्ट में जो सबसे चीज़ है, देवनागरी लिपि में राजस्थान की संस्कृति का ज्ञान होना चाहिए आपको, यानी टाइपिंग आनी चाहिए हिंदी और इंग्लिश दोनों में। आगे हम बात करें इसमें और भी जो महत्वपूर्ण जानकारी दे रखी है, Gram vikas adhikari एवं पंचायती राज की अधिसूचना उनतीस दो के अनुसार दो सौ संशोधन निम्नलिखित विस्तृत जोड़ा गया है। देखो आगे और भी अपन बात करते हैं शैक्षणिक योग्यता के अलावा वेतनमान। तो आपके अगर वेतन की बात करें तो पे मैट्रिक लेवल छः के अनुसार आपको वेतन दिया जाएगा। यानी अगर हम वेतन की बात करें तो लगभग अठारह हज़ार के करीब होगा शुरुआत में, और जो पे मैट्रिक लेवल एल सिक्स के अनुसार होगा। आगे मैं बात कहूँ फॉर्म फीस की, फॉर्म फीस कितनी होगी, तो फॉर्म फीस के बारे में अगर अपन बात करें तो यहाँ फॉर्म फीस भी दे रखी है। देखिए मैं फॉर्म फीस बता देता हूँ आपको, इसी में परीक्षा शुल्क, देखो परीक्षा शुल्क ये रहा। जो सामान्य वर्ग के कैंडिडेट होंगे, सामान्य वर्ग, सामान्य वर्ग, क्रीमी लेयर श्रेणी, पिछड़ा वर्ग आवेदन हेतु साढ़े चार सौ रुपये शुल्क लगेगा। और जो राजस्थान के नॉन क्रीमी लेयर, अति पिछड़ा वर्ग व आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के स्टूडेंट हैं उनके लिए तीन सौ पचास रुपये, और जो अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के स्टूडेंट हैं उनके लिए दो सौ पचास रुपये का चार्ज रखा गया है। और कार्मिक विभाग के द्वारा दिनांक दो पाँच दो हज़ार अठारह के अनुसार सभी वर्ग के ऐसे अभ्यर्थी जिनके परिवार की आय दो पॉइंट पाँच लाख रुपए से कम है उनको अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के समान ही परीक्षा शुल्क दो सौ पचास रुपये देय है। तो ये आपके परीक्षा शुल्क की बात हो गई, चार सौ पचास रुपये, तीन सौ पचास रुपये और दो सौ पचास रुपये। आगे अपन सिलेबस की बात अगली वीडियो में करेंगे और अगली वीडियो में विस्तृत रूप से सिलेबस लेके आएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।